करनाटक से एक दिल दहलादे देने वाला वीडियो सामने आया है मामला करनाटक के होनावार का है जहां एक एंबुलेंस हाथसे का शिकार हो गई तेज रफतार एंबुलेंस तोल नाके पर बिकाबू होकर पलट गई इस दर्दाक हाथसे में चार लोगों की मौत हो गई घट्टा का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है बताया जा रहा है कि करनाटक के उडूपी जिले में शिरूर टोल प्लाजा पर ये हाथसा हुआ हाथसे की तस्वीरे सीसी टीवी में कैद हुई है जो रोंगते खड़े कर देने वाली है दर्दनाक हाथसे में चार लोगों की मौत हो गई जबकि चार अन्य घाहल हो गए घाहलों में दो लोगों की हालत नाजुक बताय जा रही है जिनका इलाज जारी है हाथसा उस वक्त हुआ जब एम्बुलेंस पेशन्ट लेकर जा रही थी पेशन्ट के साथ उसमें दो अटेंडन्ट भी सवार थे एम्बुलेंस चालक के साथ उसमें सवार सभी लोगों की इस दर्दनाक हाथसे में मौत हो गई हाथसे का CCTV फुटेज भी सामने आया है जो मन में खौफ पैदा करने वाला है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कैसे एक गार्ड एम्बुलेंस को आते देख दो बेरियर को समय रहते हटा देता है इसके बाद बूम बेरियर भी उपर कर दिया जाता है लेकिन जैसे ही टोन नाके पर एम्बुलेंस आती है वो बेकाबु होकर डिवाइडर से टकरा जाती है चन्द सेकंड में सब कुछ तबाह हो जाता है ऐसा दावा किया जा रहा है कि एम्बुलेंस की रफ्तार बहुत तेज थी और इसी दोरान गीली सड़क पर एम्बुलेंस चालक ने ब्रेक लगाने की कोशिश की लेकिन नाकाम रखा और गाड़ी हाथ से दशिकार हो गए झाल